हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को अपना रिकवर कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को अपना दो तरीकों से रिकवर कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं। और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे पहले तो वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फोन की गैलरी को ओपन करता हूँ, ठीक है। फोन की गैलरी में देखिए मेरे पास एक ये फोटो है, इस फोटो को ध्यान से देख लीजिए। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, फिर इसके बाद मैं आपको इस फोटो को डिलीट करके रिकवर करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए इस फोटो को पहले मैं यहाँ से इस तरीके से डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने डिलीट करा, अलाउ करा, तो ये फोटो यहाँ से डिलीट हो चुका है। अब देखिए इसे रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है। देखिए आपकी ये जो फोन की गैलरी है ना, इसमें आपको नीचे की साइड तीसरे नंबर पे लाइब्रेरी का ये ऑप्शन होता है, लाइब्रेरी पे टैप करना है, आपका ये, ये पेज आएगा। इसमें देखिए ऊपर की साइड चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन है, बीन पे टैप करना है, आपका ये बीन का पेज आएगा। बीन का पेज एक तरीके से ना डिलीट वाला पेज होता है। आप अपने फोन की गैलरी में जितने भी photo video आप डिलीट करते हैं ना, सारी की सारी इस पेज पे जमा हो जाती है। आप देख सकते हैं जो फोटो मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो अब इसे रिकवर करने के लिए करना क्या है, देखिए इस फोटो को उंगली से दबा के रखिए, एक राइट टिक लगेगा, इसके बाद नीचे रिस्टोर का ये ऑप्शन टैप करना है, इसके बाद इसे अलाउ कर देना है। तो आपका ये photo recover हो जाएगा, फोन की गैलरी में वापस चला जाएगा। हम यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं photo recover हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं हमारा फोटो ये रिकवर हो चुका है और ठीक अपनी जगह पे ही वापस आ चुका है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है कि आप फोटो को जब डिलीट कर देते हैं ना, उसके बाद आप उसे कितने दिनों में रिकवर कर सकते हैं, लिमिट होती है। मैं आपको समझाता हूँ लिमिट क्या होती है। देखिए लिमिट को समझने के लिए आपको जो है ना बीन वाले पेज में वापस जाना होगा, ठीक है। बीन वाले पेज में आइए, देखिए बीन वाले पेज में ना नीचे की साइड में दो जगह पे दो जगह पे लिमिट लिखी हुई है। दूसरी लाइन में लिखा हुआ है सिक्सटी डेज, यानी कि साठ दिनों के अंदर आप जो है डिलीट वाली फोटो को यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए तीसरी लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज, यानी कि तीस दिनों के अंदर भी आप जो है इस डिलीट वाली फोटो को यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। लेकिन ये साठ दिन की लिमिट और तीस दिन की लिमिट रिकवर करने के लिए ना अलग-अलग तरीके से काम करती है ये दोनों लिमिट। मैं आपको समझाता हूँ। देखिए इसे समझने के लिए बैक पेज पे जाना है और ये जो राइट साइड के टॉप पर आपकी प्रोफाइल पिक्चर है इसे टैप करना है, ठीक है। आपका एक पेज ओपन होता है ये वाला, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, ठीक है। तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर ये जो आप नीचे बटन देख रहे हैं ना ब्लू कलर में टर्न ऑन बैकअप का, तो ये जो टर्न ऑन है ना, ऑन का बटन टैप करके अगर आप ये बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू कर देते हैं ना, बैकअप सेटिंग को अगर चालू करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो या वीडियो डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो या वीडियो आपकी इस बीन वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। साठ दिनों के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं। साठ दिनों के अंदर रिकवर नहीं किया फोटो को तो साठ दिन बाद, बाद जो है ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से भी डिलीट हो जाएगी वो फोटो, ठीक है ना। तो ये साठ दिन की लिमिट समझ में आ गई। और देखिए अगर आप ये जो बैकअप सेटिंग है ना, बैकअप सेटिंग को अगर आप बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो वो फोटो आपकी जो है इस बीन वाले पेज में 30 दिनों तक पड़ी रहेगी, ठीक है। 30 दिन में आप उसे रिकवर कर सकते हैं। 30 दिन में रिकवर नहीं किया तो 30 दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये 60 दिन की लिमिट और 30 दिन की लिमिट आपको समझ में आ गई, आपकी फोटो यहाँ पे कब तक पड़ी रहती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है ना अपनी डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं अपनी फ़ोन की सेटिंग के जरिए, ठीक है ना।